उप मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ अरुण साव साहब का बहुत बहुत स्वागत है Vistaar News में। और कल भी मैं बात कर रहा था अरुण साव साहब आपसे, एग्जिट पोल के आंकड़ों की बात हम लोग कर रहे थे, लेकिन आज जो नतीजे आ रहे हैं वो एग्जिट पोल के करीब तो बिल्कुल भी नहीं है। अरुण साव साहब, जो अब तक रुझान आए हैं उसमें पहली प्रतिक्रिया आपकी।
ज्ञानेंद्र जी, ये तो जैसे आपने देखा कि छत्तीसगढ़ में जिस प्रकार से हो रहा है, आ, मुझे पूरा भरोसा है कि थोड़ा और गिनती आगे बढ़ेगी, हम 11 की 11 सीट जीतने वाले हैं। और जिस प्रकार जनता का रुख हमने देखा है चुनाव प्रचार के दौरान, जिस प्रकार से मोदी की गारंटी पूरी हुई है, छत्तीसगढ़ में 11 की 11 सीटें भारतीय जनता पार्टी जीतने वाली है। जहां तक राष्ट्रीय आंकड़ों की बात है तो ये तो पूरी तरह से स्पष्ट हो गया है कि नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में तीसरी बार सरकार बनने जा रही है, ये पूरी तरह से स्पष्ट है। आंकड़े अभी और बढ़ेंगे, अभी लगभग आधी गिनती हुई है, आधी से अधिक गिनती बची है, तो निश्चित रूप से ये आंकड़े और बढ़ेंगे और पूर्ण बहुमत के साथ, अच्छी बहुमत के साथ नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं। ज्ञानेंद्र जी, हमको इस बात को भी ध्यान रखने की जरूरत है कि 10 साल लगातार सरकार चलाने के बाद तीसरी बार फिर से सत्ता में आना, फिर से सरकार में आना, ये बहुत बड़ी बात होती है।
लेकिन ये जो अरुण साव साहब जुड़े हैं, ब्रजेश जी, अगर आपका छत्तीसगढ़ से संबंधित कोई सवाल हो तो आप सीधे Deputy CM साहब से पूछ सकते हैं। ब्रजेश जी।
नहीं, अरुण साव जी, इसमें यही जानना चाहूंगा कि मध्य प्रदेश में जिस तरीके से bjp ने चमकदार प्रदर्शन किया है, 29 में से 29 सीटें लेके आए हैं, तो ऐसी ही उम्मीद छत्तीसगढ़ से भी थी कि 11 में से 11 सीटें लेके आते हैं, मगर छत्तीसगढ़ में bjp अटक गई है, कम से कम 2-3 सीटों पर bjp आगे चली है। अरुण साव साहब, क्या कारण लग रहा है कि क्लीन स्वीप का जो दावा था धरा रह गया?
हाँ ब्रिजेश जी, अभी देखिएगा कि आप छत्तीसगढ़ में भी क्लीन स्वीप होने वाला है, 11 की 11 सीट हम जीतने वाले हैं। अभी आप स्वयं ब्रेकिंग में दिखा रहे हैं कि भूपेश बघेल 19,000 वोटों से पीछे हैं, थोड़ा मोड़ा वोट नहीं है 19,000, और इसलिए थोड़े ही देर में आप देखिएगा कि 11 की 11 सीटें छत्तीसगढ़ में bjp जीतने वाली है। अभी आप आंकड़े जो बता रहे हैं 10-1 का बता रहे हैं, और ये थोड़ी देर में ये आंकड़ा बदलेगा, 11-0 होने वाला है। 11 की 11 सीटें भारतीय जनता पार्टी जीतने वाली है। जैसे कांग्रेस का सुपड़ा साफ मध्य प्रदेश में हो रहा है, वैसे छत्तीसगढ़ में भी कांग्रेस का सुपड़ा साफ होना निश्चित है।
Deputy CM साहब, मेरे साथ वरिष्ठ पत्रकार और जिनको देखकर हम सब बड़े हुए हैं, पत्रकारिता सीखे, अभिलाष खांडेकर साहब भी स्टूडियो में हैं।
उनका भी एक आपसे सवाल है छत्तीसगढ़ को लेकर। अभिलाष जी, आप अपना सवाल Deputy CM साहब से पूछ सकते हैं।
नहीं अरुण जी, मेरे दो छोटे-छोटे सवाल हैं। छत्तीसगढ़ का तो है ही, लेकिन आपने अभी ये कहा कि 10 साल बाद के परफॉर्मेंस के बाद तो सरकार का वापस आना निश्चित था, लेकिन आपको ये याद दिलाना चाह रहा हूँ, पूरा देश ही इस पर बात कर रहा था कि 400 पार का जो नारा था वो बहुत नीचे जाके अटक गया है, तो इसके आपके हिसाब से क्या कारण बनते हैं? और दूसरा मतलब आप लोग उड़ीसा में गए थे, वहाँ पर आपने चमकदार प्रदर्शन किया ऐसा दिख रहा है, तो उड़ीसा में आपकी क्या स्ट्रैटेजी थी? छत्तीसगढ़ का जो दल गया था वहाँ पर कैंपेनिंग के लिए। तो पहला प्रश्न 400 के ऊपर वाला है।
खांडेकर साहब, ऐसा है कि अभी आधी वोटों की गिनती हुई है, अभी ये आंकड़ा और बढ़ेगा। एनडीए और भारतीय जनता पार्टी का प्रदर्शन और अच्छा होने वाला है, पर यह तो सुनिश्चित हो गया है कि नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में तीसरी बार एनडीए बीजेपी की सरकार बनने वाली है। जहां तक का आपने उड़ीसा का प्रश्न किया, उड़ीसा में स्पष्ट रूप से यह वातावरण दिख रहा था कि वहां पर भारतीय जनता पार्टी आने वाली है, विधानसभा में भी और लोकसभा में भी अच्छी सीटें जीतने वाली है। और छत्तीसगढ़ की योजनाओं का भी बड़ा असर उड़ीसा में देखने को मिला, चाहे महतारी वंदन योजना का मामला हो या धान की खरीदी का मामला हो, पूरा असर।
इसमें कोई शक नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है। अभी कुछ देर पहले डिप्टी सीएम साहब, अभी वे कुछ देर पहले जब उड़ीसा में आपके प्रदर्शन की खबर को बिग ब्रेकिंग के आधार पर ले रहा था और दर्शकों को बता रहा था, तो मैंने इस बात का जिक्र किया कि छत्तीसगढ़ में चुनाव संपन्न होने के बाद किस तरह से आप हो, मुख्यमंत्री जी हो या फिर आपका पूरा मंत्रिमंडल हो, आप लोगों ने उड़ीसा की कमान संभाली और उड़ीसा में जिस तरह से रात दिन मेहनत की, क्योंकि आप गेस्ट इन न्यूज रूम में जब आए थे तो आप पूरा बोरिया बिस्तर बांधकर उड़ीसा ही जा रहे थे, तो उड़ीसा के विधानसभा चुनाव पर आप जल्दी से एक छोटा सा comment दे दीजिए, उसके बाद मैं आपका धन्यवाद करूंगा। अरुण साव साहब,
हाँ, निश्चित रूप से उड़ीसा हमारा पड़ोसी राज्य है। छत्तीसगढ़ में जिस प्रकार से परिवर्तन हुआ और छत्तीसगढ़ अब खुशहाली और तरक्की की ओर आगे बढ़ रहा है, जिस प्रकार से माताओं और बहनों के आ, की तरक्की के लिए काम हुआ, सशक्तिकरण के लिए काम हम कर रहे हैं, जैसे किसानों की तरक्की और बेहतरी के लिए काम कर रहे हैं, और जिस प्रकार से भ्रष्टाचार का अंत छत्तीसगढ़ में हुआ है, उड़ीसा के लोगों में भी यही भाव था कि एक भ्रष्टाचारी सरकार जहां नीचे तक भ्रष्टाचार फैला हुआ था, जिस प्रकार से गुंडागर्दी बीजेपी बीजेडी के लोगों ने वहां नीचे स्तर पर मचा रखी थी, विकास अवरुद्ध हुआ था, तो उड़ीसा के लोग भी परिवर्तन चाह रहे थे और इसलिए वहां स्पष्ट रूप से उड़ीसा के लोगों का रुझान दिख रहा था परिवर्तन का। और तब मैंने लगातार ये दावा किया था कि उड़ीसा में परिवर्तन होने वाला है, नवीन पटनायक की सरकार जाने वाली है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार आने वाली है, ये स्पष्ट रूप से मैंने कहा था। वहाँ के लोगों में आ, मन बना लिया था। देखिए जिस प्रकार से लोकसभा की सीटों का परिणाम उड़ीसा का दिख रहा है, विधानसभा की सीटों का जो।
आपने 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 इस बीच आपने इस बीच जब नतीजे आ रहे हैं, इस बीच आपने अपना कीमती वक्त निकाला Deputy CM साहब, और तमाम सवाल जो हमारा पूरा वरिष्ठों का पैनल है उनके सवालों के जवाब दिए।
जो परिणाम रुझान दिख रहा है वो स्पष्ट।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद Deputy CM साहब, और मेरी शुभकामनाएं आपको कि जो आप कह रहे हैं, हम तो सभी पार्टियों को शुभकामनाएं देते हैं, जो आप कह रहे हैं आपकी इच्छा भी पूरी हो। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।